नमस्कार दोस्तों, पिछले एक दो वर्ष में आपने देखा होगा कि जो सोशल मीडिया कंपनीज हैं जैसे कि Twitter हो गया, फेसबुक हो गया, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहे थे। स्पेशली यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ Twitter की, और इसके जो CEO हैं that is chief executive officer Jack Dorsey, काफ़ी ज़्यादा विवाद में रहे थे। इवन भारत के अंदर काफ़ी क्रिटिसिज्म उनके ऊपर किया गया था। लेकिन फाइनली यहां पर आप देख सकते हो खबर आई है कि जो Jack Dorsey हैं, जो को फाउंडर हैं Twitter के 2006 में जिन्होंने इसको बनाया था, वो अब यहां पर इस्तीफा दे रहे हैं। CEO के पद से उन्होंने छोड़ दिया है। लेकिन खास बात इसमें यह है कि जो इंडियन ओरिजिन के पर्सन है Parag Agrawal, उन्होंने ज्वाइन किया है एज अ CEO। वैसे तो ये पिछले 10 साल से बने हुए हैं Twitter के अंदर, लेकिन यहां पर जो हाईएस्ट एक पोजीशन होती है कंपनी के अंदर वो यहां पर Parag Agrawal को दिया गया है। ये आप देख सकते हो, Jack Dorsey steps down as Twitter CEO, company CTO that is chief technology officer Parag Agrawal to succeed. तो इसी के बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली यहां पर क्या कारण रहा होगा जिसकी वजह से इन्होंने स्टेप डाउन किया है और किस वजह से जो Parag Agrawal हैं उनको ये पद दिया गया है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, बैंकिंग, स्टेट पीसीएस, सभी कुछ आपको हमारे ऐप पर मिल जाएगा, या फिर आप StudyIQ.com विजिट कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आप वो ले पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कल की ही बात है। आप देख सकते हो ये जो Twitter है वहां पर एक ट्वीट किया गया Jack Dorsey के द्वारा। Jack Dorsey ने यह कहा, not sure anyone has heard out but I resign from Twitter, क्योंकि पिछले एक दो दिन से चर्चा चल रही थी कि वो अपने CEO के पद से स्टेप डाउन कर सकते हैं, उतर सकते हैं, लेकिन फाइनली कल यहां पर उन्होंने ट्वीट कर कर इसको कंफर्म कर दिया। तो एक प्रकार से आप समझिए जो को फाउंडर है, मतलब जिन्होंने इसको बनाया था कंपनी को, और वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर भी बने हुए थे। मैं आपको आगे बताऊंगा उनके जर्नी के बारे में, लेकिन वो अब स्टेप डाउन कर रहे हैं और जो प्रेजेंट में चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर है Parag Agrawal, वो इसको इमीडिएट बेसिस पर संभालने जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ ध्यान रखिएगा कि जो बोर्ड मेंबर्स होते हैं, मतलब किसी भी कंपनी को चलाने के लिए एक बोर्ड होता है ना, यहां पर बोर्ड के अंदर अपॉइंट किए जाते हैं लोग, और वही जो सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है ये बोर्ड के द्वारा लिया जाता है। तो बोर्ड के अंदर अभी भी जो Jack Dorsey हैं वो बने रहेंगे टिल द टर्म. 2022 मई के महीने में कुछ टर्म एक्सपायर होगा, उसके बाद वहां से वो हट जाएंगे। और फर्दर आप देख सकते हो यहां पर कि 2006 में उन्होंने Twitter को को-फाउंड किया था, CEO के पद पर बन गए थे 2006 में ही, लेकिन दो साल के अंदर ही यहां पर उनको स्टेप डाउन करना पड़ गया था। जी हां, ये दूसरी बार ऐसा है कि यहां पर जो Jack Dorsey हैं वो CEO के पद से हट रहे हैं, क्योंकि 2008 में क्या हुआ था कि एक और को फाउंडर हैं ईवी विलियम्स, और इनके साथ साथ बोर्ड में एक और मेंबर थे फ्रेड विल्सन। उन दोनों ने क्या किया कि डॉर्सी को CEO के पद से हटा दिया था। यह कहा था कि उनके लीडरशिप के अंदर जो कंपनी है वो आगे नहीं बढ़ पा रही है, he was unfit to lead the company. 2008 में उनको हटाया गया था, लेकिन अगले पांच छह वर्ष के अंदर ऐसा देखने को मिला कि Twitter की ग्रोथ उतनी अच्छी हो नहीं पा रही है और शेयर प्राइसेस भी बहुत ज्यादा अच्छे से बढ़ नहीं पा रहे थे। इसी को देखते हुए वापस से 2015 में उन्होंने CEO का पद संभाला था। तो ध्यान रखिएगा ये सेकेंड टर्म था as a CEO of Twitter.
तो अब यहाँ पर जाहिर सी बात है क्वेश्चन आएगा कि अब क्या हुआ है ऐसा जिसकी वजह से उनको स्टेप डाउन करना पड़ गया। देखिए, कोई भी अपने पद से स्टेप डाउन करता है तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर वो कंट्रोवर्सी बनाएगा कि ऐसा कुछ हुआ था, मैं जानबूझकर करना चाहता हूँ। देखिए, यहाँ पर एक तरह से कई सारे जो अनुमान है वो लगाने की कोशिश की जा रही थी। इनफैक्ट यहाँ पर कई वर्षों से, मतलब एटलीस्ट एक दो वर्ष से आप कह सकते हो कि जो Twitter है वो यहाँ पर लगातार हेडलाइंस बना रहा था क्योंकि वो कुछ प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहता था। इसको लेकर उसके ऊपर क्रिटिसिज्म किया गया। इसके अलावा ये भी बताया गया कि जो उसके सोशल मीडिया जो राइवल्स हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, टिकटॉक, आजकल जो नई कंपनीज आ रही हैं, इनसे ये थोड़ा सा पिछड़ता जा रहा है इन टर्म्स ऑफ इनोवेशन, इसको लेकर क्रिटिसिज्म हो रहा था। तो पिछले वर्ष से ही यहां पर बोर्ड के अंदर ऐसी ऐसी खबरें आ रही थी कि Jack Dorsey को बोला गया है कि अब आप स्टेप डाउन कर जाइए, नए लीडरशिप को आने दीजिए। तो ये आप एक कारण कह सकते हो। दूसरा मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण बताता हूं, that is Jack Dorsey अगर आप देखोगे, he is also heading a payment company. जैसे आपने देखा होगा ना भारत के कई सारे आजकल पेमेंट कंपनीज आ गई हैं, वैसे ही एक स्क्वायर इनकॉर्पोरेशन करके एक पेमेंट कंपनी है, उसमें बहुत ज्यादा वो इंटरेस्ट दिखा रहे थे। आजकल क्रिप्टो करेंसीज के बारे में चर्चा चल रही है, उसके अंदर वो काफी ज्यादा इन्वॉल्व हो रहे थे। तो 2020 के स्टार्टिंग में ही यहां पर Jack Dorsey को क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ गया कई इन्वेस्टर्स के द्वारा, और ये बोला गया कि आप अपना जो ध्यान है वो Twitter पर कम लगा रहे हो और बाकी चीजों पर आप अपना ध्यान ज्यादा लगा रहे हैं। तो मे भी एक और ये कारण हो सकता है कि अब, अब क्या होगा आगे से, Jack Dorsey जो है वो अपनी बाकी की चीजों में, जैसे कि उनकी जो पेमेंट कंपनी जिसके अंदर वो इन्वॉल्व है स्क्वायर इनकॉर्पोरेशन, उसके ऊपर वो पूरा ध्यान दे सकेंगे। क्रिप्टो करेंसीज हो गया, इसके अलावा जो फिलोंथ्रोपी का वर्क है उसके ऊपर वो ध्यान दे सकेंगे। ये भी एक कारण बताया जा रहा है कि जिसकी वजह से वो Twitter से स्टेप डाउन कर गए हैं। और इसके अलावा तो आपने देखा ही होगा एटलीस्ट भारत के अंदर काफी क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा था, हेट स्पीच, मिस इन्फॉर्मेशन, कई सारे पॉलिटिशियन एक्टिविस्ट के द्वारा। इनफैक्ट भारत के अंदर आपने देखा होगा एक दूसरा प्लेटफॉर्म लाया गया कू के नाम से, अभी उतना सक्सेस नहीं हुआ है, लेकिन आप कह सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीजें हो रही थी। इनफैक्ट अमेरिका के अंदर तो आपको याद होगा कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनके अकाउंट को ही बैन कर दिया था। Twitter पहला सोशल मीडिया बना था जो जिसने इस तरह की चीजें की थी, और प्रेसिडेंट को बैन करना, वो भी अमेरिका के, ये एक बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्गर लाइन लिया था Twitter ने। और Jack Dorsey ने तो खुद कहा था यहां पर कांग्रेस को, मतलब कि जो वहां की पार्लियामेंट है उनको कहा था कि जनवरी सिक्स को जो रायट हुआ था कैपिटल हिल पर, आपको याद होगा काफी ज्यादा लोग भगदड़ सी मच गई थी, तो उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ हद तक Jack Dorsey ने ले, ले, लेने की कोशिश की। तो ये सारे अगर आप चीजें देखोगे तो Twitter की एक जो छवि है वो थोड़ा सा खराब होती जा रही थी। तो इसको देखते हुए ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में आप, I hope कि अब आप समझ रहे होंगे कि Jack Dorsey ने क्यों यहां पर स्टेप डाउन किया है। लेकिन Jack Dorsey का यहां पर क्या कहना है, उन्होंने स्टेटमेंट में क्या कहा, उन्होंने स्टेटमेंट में यही कहा है कि देखिए कि मैं चाहता हूं कि अब जो कंपनी है वो फाउंडर से मूव कर जाए, क्योंकि ये फाउंडर रह चुके हैं, इन्होंने इस कंपनी को बनाया था, तो फाउंडर का एक अलग विजन होता है। लेकिन जैसे जैसे उसके जो शेयर्स हैं वो दूसरे लोगों के पास आते जाते हैं, कैपिटल जुटाया जाता है, तो यहां पर धीरे धीरे उन्होंने ये कहा कि अब फाउंडर से हटकर दूसरों लोगों के ऊपर यहाँ पर जिम्मेदारी आनी चाहिए, कंपनी किस दिशा में जाएगी वो बाकी के जो स्टेक होल्डर्स हैं वो उसको आप डिसाइड कर सकते हैं। और उन्होंने ये कहा कि मेरा जो ट्रस्ट है Parag Agrawal के ऊपर वो काफी डीप है and I am very grateful कि जिस प्रकार से उनके पास स्किल्स हैं वो ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं पूरे Twitter को। इसके अलावा आप देख सकते हो कि Jack Dorsey अभी के लिए मैंने आपको बताया था कि वो बोर्ड के अंदर बने रहेंगे। क्यों बने रहेंगे कुछ महीने तक? क्योंकि उनका कहना है कि हम हेल्प करना चाहते हैं जब तक ट्रांजिशन ना हो जाए, मतलब कि Parag Agrawal पूरे अच्छे तरीके से चीजों को संभाल लें, तो एक गाइडेंस के तौर पर वो बने रहेंगे, लेकिन उसके बाद वो वहां से हट जाएंगे। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर जब, जब तक Jack Dorsey बोर्ड में बने रहेंगे तब तक क्या है कि उनका ही दबदबा बना रहेगा, तो वो पूरी तरह से वहां से हट जाएंगे अगले साल, ताकि Parag Agrawal अच्छे से सारी चीजों को यहां पर संभाल सकें। फर्दर Jack Dorsey के द्वारा यही बोला गया कि this was my decision, मैंने कोई प्रेशर में आकर ये डिसीजन नहीं लिया है, I am really sad yet really happy. और फर्दर आप यहां पर एक और चीज देख सकते हो, जो Parag Agrawal हैं जो अब नए CEO बन गए हैं Twitter के, उन्होंने यहां पर काफी, अ, ग्रेटिट्यूड, अ, दिया, अ, Jack Dorsey को और कहा कि हम काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं फ्यूचर को लेकर, जिस तरह से हम Twitter को आगे बढ़ाएंगे। जहां तक Parag Agrawal का सवाल है, मैं उनके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूं। उन्होंने देखिए, ये इंडियन अमेरिकन है, टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूटिव है, जो टेक्नोलॉजी के ऊपर जो पूरा वर्क वगैरह करना है वो सारे चीजों के अंदर वो इन्वॉल्व रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि आज के डेट में बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं भारत में, अ, अ, विश्व के अंदर, जिसको लीड किया जा रहा है इंडियन ओरिजिन पर्सनैलिटीज के द्वारा। इसको लेकर मैंने एक सवाल भी बनाया है वीडियो के एंड में, आप उसको जरूर सॉल्व करिएगा। लेकिन Parag Agrawal ने अपने यहां पर जो स्टेटमेंट है उसके अंदर यही कहा कि I am very honoured and humbled, यहां पर जो हमारा फ्रेंडशिप है Jack Dorsey के साथ और जिस प्रकार से उन्होंने मेंटरशिप दिखाई है, मैं उसके लिए काफी ज्यादा ग्रेटफुल हूं। जहां तक Parag Agrawal का सवाल है, देखिए वो पिछले 10 वर्ष से Twitter के साथ एसोसिएटेड हैं। इनफैक्ट जब उन्होंने Twitter ज्वाइन किया था तब वो as a distinguished software engineer के तौर पर ज्वाइन किया था, लेकिन आगे चलकर अब वो बन गए थे chief technology officer. Chief technology officer क्या होता है कि he was responsible for Twitter के अंदर जितनी भी टेक्निकल स्ट्रैटेजी हैं, चाहे मशीन लर्निंग हो गया, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, ये सारी चीजें किस तरह से वर्क करेंगी, कंज्यूमर को, रेवेन्यू, साइंस टीम, ये सभी चीज उन्हीं के द्वारा यहां पर लीड किया जा रहा था। ऑल्सो यहां पर यह बताया गया कि he was leading Twitter का एक नया इनिशिएटिव था blue sky effort. Blue sky effort का बेसिक मतलब यह था कि सोशल मीडिया को डिसेंट्रलाइज स्टैंडर्ड पर लाया जाए, सभी लोग इसका ओपन तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से इसका यूज कर सके, उसके अंदर भी उसको लीड किया जा रहा था Parag Agrawal के द्वारा। एंड वो काफी ज्यादा एक प्रकार से सपोर्टर बताए जाते हैं डॉर्सी के, मतलब कि डॉर्सी काफी हद तक सपोर्ट करते थे Parag Agrawal को। इनफैक्ट डॉर्सी ने अपने स्टेटमेंट में यह भी बोला कि जब हमने यहां पर नए CEO का चयन किया तो काफी रिगरस प्रोसेस के थ्रू हम गुजरे, सभी ऑप्शंस और सभी चीजों को देखकर फाइनली डिसाइड किया गया कि Parag Agrawal को ही यहां पर CEO का पद ब-, दिया जाएगा, क्योंकि वो Twitter को जो कंपनी है वो बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं, उसकी नीड क्या है उसको अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं Parag Agrawal, और इसी के लिए ये यहां पर डिसीजन लिया गया है। और आप देख भी सकते हो उनके द्वारा बताया गया है कि मेरा बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है Parag Agrawal के ऊपर और इसीलिए आप एक कह सकते हैं कि उनको यहाँ पर जो लीड करने के लिए बोला जा रहा है। फर्दर यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताऊं तो Twitter पे आने से पहले जो Parag Agrawal हैं वो माइक्रोसॉफ्ट, याहू और कई सारे बड़े जो कंपनीज हैं उसके अंदर वो काम कर चुके हैं। उन्होंने बीटेक किया था कंप्यूटर साइंस में आईआईटी बॉम्बे से, तो ध्यान रखिएगा आईआईटी बॉम्बे से हैं वो, और आगे चलकर उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी भी किया था। आज के डेट में करीब जो नेटवर्थ है उनका 1.5 मिलियन बताया जाता है। तो ये पूरी कहानी है, ये पूरा जो भी कुछ था इस टॉपिक से रिलेटेड मैंने आपको बता दिया। लेकिन जाहिर सी बात है कि जब भी इस तरह के स्टेप लिए जाते हैं इसका कुछ असर आपको जो शेयर प्राइस है उस कंपनी का वो देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हो क्लियरली कि यहाँ पर पिछले कुछ दिनों से जो कयास लगाए जा रहे थे इसको लेकर Twitter पर जो शेयर, शेयर प्राइस है उसमें आपको गिरावट देखने को मिलेगी। और जैसे ये डिसीजन लिया गया उसकी वजह से भी 2-3% यहाँ पर जो शेयर प्राइस है वो कम हुआ था। और ये, ये था पूरा, अ, वीडियो रिगार्डिंग, अ, CEO of Twitter के बारे में। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि विश्व की बहुत जो नामी कंपनीज हैं उसके अंदर आपको इंडियन ओरिजिन के लोग देखने को मिलेंगे। क्या बता सकते हो कि यहां पर कौन सी ऐसी कंपनी है इन चार में से जिसमें इंडियन CEO नहीं है? नहीं है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.